हेलो फ्रेंड्स, तो railway group d exam को लेकर बहुत ही बड़ी न्यूज़ है। जिन्होंने अप्लाई किया था railway group d के लिए उनके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहेगी, तो यहाँ पर बने रहिएगा। देखिए इन्फॉर्मेशन क्या है। Government of India ministry of railways RRC जो कि एग्ज़ाम कराने वाला है, है ना। तो यहाँ पर 2019 में अप्लाई किए गए थे लेवल फर्स्ट के लिए पोस्ट, जो कि एक लाख से भी ज़्यादा वैकेंसीज थी और उसके फॉर्म हालांकि दो वर्ष हो चुके हैं और अभी तक कुछ सुनवाई नहीं हो रही थी। इसके बारे में नोटिस जारी किया गया है और क्या नोटिस है यहाँ पर, इसका शेड्यूल जारी कर दिया गया है। देखिए यहाँ पर the applications were invited from eligible candidate for various post in level one of seventh CPM matrix under central. अब यहाँ पर ये देखिए दिया गया उसके बारे में टोटल। यहाँ मेन न्यूज़ देखेंगे केवल, जो कि यहाँ पर देखिए एग्जाम की डेट, यहाँ पर सेकंड पॉइंट काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यहाँ पर देखिए the CBT as per details provided in central number, जो कि है यहाँ पर देखिए फ्रॉम ट्वेंटी थर्ड फरवरी यहाँ पर 2022, मतलब 23 फरवरी की बात करी गई है, ठीक है। मल्टीपल फेजेस जैसे कि रेलवे rrb जो NTPC के एग्ज़ाम हुए थे ना कई फेजेस में, तो यहाँ पर बताई जा रही है जानकारी ट्वेंटी थर्ड फरवरी से, है ना। Subject to the prevailing candidate conditions and government guidelines, यहाँ पर गाइडलाइन जारी कर दी गई है और इसके बारे में बताया गया है कि यहाँ पर जो इसके admit card को लेकर भी, ठीक, तो यहाँ पर क्या शो किया गया है, downloading for e call letters will start from four days prior to CBT date mentioned in exam city and date information link. तो जो इंफॉर्मेशन सिटी डेट उसके बारे में बताई गई है कि जब एग्ज़ाम होगा। यहाँ पर उससे पहले थोड़ा सा बात करेंगे थर्ड पॉइंट पर। तो यहाँ पर एस सी एस टी के लिए जो ट्रैवलिंग कंडीशन है वो बताई गई है, है ना। Exam city and date download कर सकते हैं कितने, दस दिन पहले, ठीक, मतलब लिंक उसका ओपन हो जाएगा कि जो है आपका सिटी कौन सा है, है ना, और किस डेट में एग्ज़ाम है वो तो पहले दस दिन पहले यहाँ पर बता दिया जाएगा, है ना। लेकिन जहाँ पर आपका जो एग्ज़ाम होगा वो ई कॉल लेटर वो चार दिन पहले ही डाउनलोड हो पाएगा, ठीक। तो यहाँ पर ये दो न्यूज़ रही और इसके अलावा यहाँ पर कैंडिडेट की बात की गई है in regards to four lakh eighty five thousand six hundred seven candidate whose application were found rejected, और इनको रिजेक्ट कर दिया गया था। इतने मेंबर्स थे, मतलब इतने कैंडिडेट थे जिनका फॉर्म क्या कर दिया गया, रिजेक्ट कर दिया गया था on the ground of invalid photograph. किस वजह से, इनवैलिड फोटोग्राफ या फिर सिग्नेचर की वजह से ऐसा किया गया था। तो यहाँ पर यह भी बताया गया है, तो modification link will be live from fifteen twelve twenty one, मतलब पंद्रह तारीख, पंद्रह दिसंबर से लिंक जारी की जाएगी, जिससे उनका क्या हो जाएगा, अमेंडमेंट, मतलब वो संशोधन कर पाएंगे। कब से कब तक, पंद्रह तारीख से छब्बीस तारीख तक वो ऐसा कर पाएंगे, मतलब जिनका फॉर्म वगैरह रिजेक्ट किया गया था फोटो इशू की वजह से या फिर सिग्नेचर की वजह से।
ठीक है, तो वो अपना करेक्ट करवा लेंगे। और ट्वेंटी थर्ड मतलब तेईस फरवरी से यहाँ पर एग्ज़ाम होना शुरू हो जाएंगे। कितने फेज़ में होंगे हालांकि ये बताया जाएगा यहाँ पर। तो चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जुड़े रहिए, सब्सक्राइब कर लीजिए चैनल को और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए। यहाँ सिक्स नंबर पॉइंट देखेंगे, candidates are advise to refer only of the official websites of RRBs for latest updates on the requirement process. Please do not do not be miss missed by, यहाँ पर दिया गया है, थोड़ा सा लाइन आ गई है, अनऑथेंटिकेटेड सोर्सेस, मतलब कोई भी अनऑथेंटिक सोर्सेस से आप बिलीव मत करिएगा, केवल जो rrb की ऑफिशियल साइट है इसी पर ही आप जो है यहाँ पर <coughs> देखेंगे जो भी न्यूज़ रहेगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट न्यूज़ के साथ नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।